हेलो एवरिवन वेलकम बैक तो माई चैनल तो आज हमारे कट्रा पत्नी टॉप ट्रिप का आस्टे है तो अगर आप मेरे वीडियो पहले से देख रहे हैं तो आप जानते होंगे हम दिली से कट्रा वैशनमाता और कट्रा से पत्नी टॉप कहे थे और अगर आपने अभी तक व आप लिंक इन देस्क्रिप्शन और प्लीज दो वाच तो वीडियो जो आज है दे फूर और याज हमारी कट्रा से दिली की वापसी है वैग्स हमारे पैक्ट है हमने 12 o'clock होटेल से चेक आट कर लिया है और हमारी कट्रा से दिली तक की जो ट्रेन है वो वंदे भारत ही है च यह ट्रेन 3 पी-म पे चलती है और 11 पी-म पे यह न्यू डेली स्टेशन पहुंचती है तो चेक आट करने के बाद लगेज हमने होटेल में ही रखवा लिया है जब तक ट्रेन का टाइम होता है तब तक कट्रा में ही हम थोड़ी दे रॉल घूमेंगे और फ्रेंड्स कट्रा आए और यहां का फेमस कलाडी कुल्चा खाए बिना तो हम जा नहीं सकते तो कलाडी कुल्चा कट्रा जम्मू की एक स्पेशल डिश है कट्रा चौंक पे जो बस टेंड की और रोड जाती है उसी रोड पे वहां बहुत सारे बन चोले बन न्यूटरी स्टॉल्स लगे होते हैं बट वहां पे सिर्फ एक स्टॉल ऐसा है जहां पे कलाडी कुल्चा मिलता है कलाडी एक यहां के स्पेशल चीज को बोला जाता है विच इस सेम एस तरह का चीज होता है लेकिन यह घर पे बनाया जाता है और यह रेडिमेड मॉजरेला चीज से बह और बंद के अंदर ये टमाटर, प्याज, मूली ये सब चॉप करके डालते हैं थोड़ा सा टमाटो कैचप डालते हैं और इसके उपर एक यहां की special चटनी अनार दाने की चटनी के डालते हैं ये almost ग्रेश ब्लैक कलर की होती है और ये बहुत ही जादा टेस्टी होती है इससे कलाडी कुल्चे का फ्लेवर और भी जादा निकल के आता है जब ये कलाडी मेल्ट हो जाता है तो इसे बंद के उपर डालते थे हैं उसके उपर अब ये थोड़ा सा बटर डालके अच्छे से बंद को फ्राइ कर देते हैं और बहुत ही जादा टेस्टी था मैंने ऐसा कुल्चा फर्स टाइम ट्राइ किया I wish की ये कुल्चा हर सिटी में मिलना स्टार्ट हो जाए It was so tasty और बस अब हम टाइम पर कट्रा रेल्वे स्टेशन पहुंच गए और ट्रेन राइट टाइम यानि 3 पीम पे स्टार्ट हो गई और वंदे भारत ट्रेन की डिटेल्स मैंने अपनी इस ट्रिप की फर्स्ट वीडियो जो दिली से कट्रा ट्रिप है उसमें दी है और वो मॉर्निंग की ट्रेन थी और ये फ्रेंड्स इवनिंग की ट्रेन है और ट्रेन से हमें ये ब्यूटिफुल सा संसेट देखने को मिला इस ट्रेन में भी सेम उसी तरह से ही सब खाना प्रोवाइड किया जाता है इसमें हमें आफ्टर वन आर यानि कि 4 पी एम पर इवनिंग स्नैक्स प्रोवाइड किये गए थे और इस इवनिंग स्नैक्स में थे कचोरी, ची सेंडविच, केरमल पॉपकॉंस, टी और एपल जूस और एपल जूस और रात को आफ्टर 9 पी एम हमें डिनर प्रोवाइड किया गया था और वो बिल्कुल मॉनिंग की ट्रेन के लंच के जैसा ही था तो ओवरॉल यह ट्रेन बहुत ही जादा कमफर्टेबल थी और यहां का खाना बहुत ही अच्छा था तो ट्रेन बिल्कुल राइट टाइम 11 पी एम पे न्यू डेली स्टेशन पहुंच कही फाइनली यह बैक हूम और यह फोर डेस का ट्रिप बहुत ही जादा अच्छा रहा और हमने खूब एंच्छा लगा हूगा आपको यह मेरा कट्रा पतनी टॉप का ट्रेवल व्लॉग अच्छा लगा हूगा और अगर आपको यह अच्छा लगा है तो प्लीज हिट था लाइक बटन और सब्सक्राइब तो मैं चैनल इफ यह वावंट यह थैंक्स फॉर वाचिंग फ्रेंग फ्रेंज बावाई